दोस्तों राम सेत्यू को कौन नहीं जानता इन दोनों तो बड़े-बड़े साइंटिस्ट इस पर रिसेर्च कर रहे हैं और फिल्में भी बन रही हैं लेकिन क्या आपको मालूम है राम सेत्यू की ये पांच रही समय चीजें जो इस जगा को और खास बनाती है ऐसा कहते हैं क इस जमीन से करीब 3-30 फुट तक गहरा है 1480 में आएक तुफान की वज़े से इबरिज कुछ तूट सा चुका है साल 1480 में समुद्र में एक बड़े चकरवात आने के बाद पुल पाने के अंदर डूब गया था जैसे आज राम सेत्यू पानी के अंदर है लेकिन फिर भी य यहां जहाजों को आने जाने की अनुमती नहीं है असल में कुछ पॉइंट और गहराई के साथ पानी काफी उतला हुआ है और यह पुल पुरी तरह से डूबा हुआ भी नहीं है इस वज़े से भारत के जहाजों को श्रलंका पहुंचने के लिए दूसरा रास्ता अपनाना पड़ता है राम सेतु कितना पुराना है इसे लेकर कई अलग-अलग मानने ताई जूड़ी हुई हैं कई पॉरानिक कत्हां के अनुसार यह पुल करीब на 3000 साल पुराना है तो कुछ के अनुसार इसे 7000 पुराना पता जाता है बिब्रिज अपने डिजाइन और तेहास की व नहीं पाया दुनिया भर के वैज्ञानिक इसे लेकर कई रिसर्च में लगे हुए हैं